हाय एवरीवन, कैसे हो आप? स्वागत है अपने चैनल accountingguruji में एक और फ्रेश वीडियो में। आज बात करने वाले हैं Resume को लेकर। बहुत सारे स्टूडेंट हमारे ऐसे हैं जो अभी स्टडी कंप्लीट कर चुके हैं, वो अपनी Job के लिए तैयारी कर रहे हैं, अप्लाई करना चाहते हैं Job के लिए। लेकिन आपको पता होगा प्राइवेट सेक्टर में कहीं भी हम Job के लिए जाएं तो सबसे पहले हमें वहाँ पर Resume या cv यानी कि करिकुलम वाइटा, ये हमें वहाँ पर शो करना होता है। जनरली हम Resume बोल देते हैं लेकिन उसको cv बोला जाता है। अब आप अगर एक स्टूडेंट है, स्टडी कंप्लीट कर चुके हैं तो आपको cv की ज़रूरत पड़ेगी। हो सकता है अभी पढ़ रही हो, हो सकता है उसकी ज़रूरत आपको बाद में पड़े। तो ये वीडियो बहुत ज़रूरी है आपके लिए। किसी भी Job को पाने के लिए उसमें फर्स्ट इंप्रेशन बहुत ज़रूरी होता है और वो फर्स्ट इंप्रेशन क्रिएट करता है हमारा cv। तो अगर आप भी चाहते हो कि आपका cv इंप्रेसिव बने, पाँच मिनट के अंदर आप अपना cv बना सकते हो। बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जो आपको फ्री में cv के लेटेस्ट मॉडल और लेटेस्ट फॉर्मेट के साथ प्रोवाइड कराते हैं। बट मैं कहूँगा कि आप कहीं से भी किसी भी कंप्यूटर सेंटर या साइबर कैफ़े या कहीं भी टाइपिस्ट से जाकर बनवा सकते हैं। बट cv में ये सभी बातों का होना बहुत ज़रूरी है जो मैं आज बताना चाहता हूँ। तो ये पांच चीज़ें ज़रूर से अपने cv में ऐड करना ताकि आपका cv देखकर जो आपका एचआर है या जो आपको Job देने वाले हैं वो आपको हंड्रेड परसेंट Job दे। और ये सबसे बड़ी बात होती है। अगर आपका cv अच्छा नहीं हुआ तो आपको कौन फिर वहाँ पे ध्यान देगा। आइए देखते हैं। सबसे पहले जो चीज़ें देखो, दो चीज़ें बात, बात करूंगा। सबसे एक होता है उसका फॉर्मेट या उसका पेपर या उसका कलर, एक होता है उसके अंदर लिखी गई बातें, यानी कि एक्सटर्नल और इंटरनल दोनों चीज़ों पर। तो पहले बात कर लेते हैं जो cv का साइज है या मान लीजिए पेपर है, पेपर कलर या फॉन्ट, ये तीन चीज़ मोस्ट इंपॉर्टेंट होती हैं जिस पर बहुत कम लोग ध्यान देते हैं। हम लोग अपना Resume अच्छा बनाने के लिए, अपना cv अच्छा बनाने के लिए उसमें अट्रैक्टिव फॉन्ट्स लगा देते हैं, जो आपको पता होगा बहुत सारे है ना चलते हैं, कर्सिव राइटिंग के फॉन्ट्स होते हैं, या कलरफुल बना देते हैं कुछ लोग, या फिर बहुत ज़्यादा लेंथी बना देते हैं, तीन पेज का, चार पेज का। छोटा होना चाहिए, कॉम्पैक्ट होना चाहिए आपका cv, इंटरेस्टिंग होना चाहिए। हमें अपने cv में मेन बात ही लिखनी चाहिए। ये नहीं है कि आप चार पेज का cv बना दो, सामने वाला देखेगा चार पेज का cv है, देखते हैं, कोई नहीं पढ़ता। आपका cv मैक्सिमम दो पेज का होना चाहिए, उससे ज़्यादा का ना हो। नंबर दो, जिस cv मतलब जैसे अब जिस पेपर पर आप लिख रहे हो उसका जो बैकग्राउंड है वो वाइट होना चाहिए, उस पर कुछ लिखा ना हो, कुछ प्रिंटेड ना हो। कुछ लोग कुछ बैकग्राउंड पे भी कुछ प्रिंट करा देते हैं, कुछ भी करा देते हैं, वो नहीं होना चाहिए। ब्लैंक वाइट पेपर के ऊपर आपका cv बना होना चाहिए बस। और तीसरा, फॉन्ट आपका सिंपल फॉन्ट हो, अट्रैक्टिव फॉन्ट हो, बोल्ड फॉन्ट हो। ऐसा ना हो कि बहुत ज़्यादा लाइट फॉन्ट है, क्योंकि कुछ देर बाद वो मिट जाएगा, कुछ होगा कुछ नहीं। तो बोल्ड फॉन्ट होना चाहिए, क्लियर फॉन्ट होना चाहिए, रीडेबल फॉन्ट होना चाहिए।
नेक्स्ट, एक्स्ट्रा करिकुलम। बहुत बार ऐसा होता है कि हम, जैसे मैं हूँ, अगर मैंने भी बीकॉम कंप्लीट किया, मैंने कभी कोई एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट नहीं किया अपने स्कूल में, अपने कॉलेज में, तो हम लोग लिखते नहीं हैं। हम इतने ईमानदार बन जाते हैं कि बस मैंने टेंथ किया, मैंने ट्वेल्थ किया, मैंने बीकॉम किया, मेरे इतने परसेंट मार्क्स आए, बस ये चीज़ लिखते हैं। ज़्यादा ज़्यादा क्या करेंगे कि हाँ मुझे क्रिकेट खेलना पसंद है, ये पसंद है, या मैं कंप्यूटर सीख रहा था, कंप्यूटर मेरे पास ये सर्टिफिकेट है, ये सब लिख देंगे। इसके अलावा भी बहुत सारी करिकुलम एक्टिविटीज़ होती है, जैसे मुझे टीम बनाना पसंद है, टीम मैनेजमेंट में मेरा अच्छा रोल है, मैं अपने स्कूल में, अपने कॉलेजेस में वहाँ पर मतलब एज ए टीम मैनेजर के तौर पर भी काम कर चुका हूँ, किसी ऑर्गेनाइज मतलब किसी फंक्शन में, किसी सेलिब्रेशन में या कहीं और। मैं पार्ट टाइम भी कुछ फ्रीलांसर वर्क कर चुका हूँ। कुछ भी आप यहाँ पे दिखाएं कि फैमिली में, रिलेटिव्स के यहाँ, फ्रेंड सर्कल में कभी कोई इस तरह का काम होता है तो मुझे ही बुलाते हैं। ये होते हैं एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज़, यानी कि पढ़ाई के अलावा और आपकी क्या एक्सीलेंस है। नेक्स्ट होता है मेन पॉइंट्स। देखो हमेशा Resume में, सीवी में, मैं Resume बोल दे रहा हूँ बार बार क्योंकि हम लोगों को आदत है, मैं सीवी की बात कर रहा हूँ, उसमें केवल मेन पॉइंट्स ही होने चाहिए, ज़्यादा बात को लंबा ना खींचें। जैसे आप पॉइंट नंबर टू कुछ और लिख रहे हो तो उसको मेन पॉइंट लिखें, ज़्यादातर तीन चार वर्ड में होना चाहिए। ये नहीं है कि आप उसके बारे में दो पैराग्राफ ही लिख दे रहे हो, वो नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट इज एक्सपीरियंस. अब बहुत बार ऐसा होता है, मैं, हमारा एक चैनल है SBJ जॉब्स अड्डा, वहाँ पर हम लेटेस्ट जॉब्स बताते रहते हैं। तो कुछ लोग मुझसे कहते हैं सर मैंने Resume भी लगाया, मुझे Job ही नहीं मिली। मैं हमेशा कहता हूँ आप चाहे फ्रेशर हो, आज तक आपने कोई काम नहीं किया, अपने Resume में कोई ना कोई एक्सपीरियंस जरूर दिखाएं। जी हाँ, एक्सपीरियंस का मतलब ये है, मैं ये नहीं कह रहा कि आप ये दिखाएं कि मैंने दो साल वहाँ काम किया है, मैंने दो साल, आप चाहे दो महीने का दिखाओ कि मैंने दो महीने एज ए इंटर्न वहाँ पे काम किया है, एज ए फ्रेशर मैंने यहाँ काम किया है। कोई भी जो लोग आपको जानते हो उनके बारे में लिख दो, कोई छोटी मोटी दुकान ऐसी लिख दो जिसके बारे कुछ भी, कोई फर्म, कंपनी, ऑफिस, स्कूल, कुछ भी, जहाँ पे सामने वाले को लगे कि नहीं यार इस ये लोगों से जुड़ा हुआ है, इसने काम किया है, ये पब्लिक के बीच में काम करने के लिए तैयार है। वरना फिर फ्रेशर्स को वो लोग ऐसे ट्रीट करते हैं कि यार इसे पहले सिखाना पड़ेगा, फिर इसे बताना पड़ेगा, फिर चार गलती के इसकी सुधार करना पड़ेगा, तो वो लोग आपको मना कर देते हैं। तो अपने Resume, अपने सीवी में एक्स वर्क एक्सपीरियंस ज़रूर दिखाएं, चाहे दो महीने का हो, छः महीने का हो, साल का हो, एक हो जाए, दो हो जाए, ज़्यादा बेटर है। नेक्स्ट जो सबसे मेन चीज़ है, देखो एक चीज़ और ऐड कर सकते हैं, जैसे आपने कोई टास्क कंप्लीट किया है कि ऑनलाइन मैंने ये काम किया था, ये काम किया था, छोटा मोटा, चाहे Job ना की हो आपने, लेकिन आपने कोई अर्निंग की हो किसी काम को करके, वो भी दिखाएं। एंड लास्ट इज ऑब्जेक्टिव. ये जो ऑब्जेक्टिव वाला पॉइंट है ना, ये आपको Job दिलाने में 90% कारगर होता है।
अब ये क्या है ऑब्जेक्टिव मैं समझाता हूँ। इस पॉइंट में सबसे लास्ट का हेडिंग होगा ये आपके सीवी में, जरूर से डालें इसको ऑब्जेक्टिव। इसमें आपको ये लिख के बताना है कि जिस कंपनी में आप जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हो, जिस फर्म में, जिस ऑफिस में आप जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हो, उसके लिए आप क्या करने वाले हो कि उसकी तरक्की होगी, उसके लिए आप क्या ऐसा करके दिखाने वाले हो कि उनकी परफॉर्मेंस मतलब अप जाएगी, उनका प्रॉफिट बढ़ेगा, उनकी प्रोग्रेस होगी। तो उसी चीज़ को देखकर सामने वाले जो आपको रिक्रूटर है वो आपको अलाउ करेंगे। आगे बात समझ में? These are the five way to get instant job by using best CV. तो अपने सीवी में ये सारी बातें ज़रूर से दिखाएं। इसके बाद आप देखना आपका सीवी अच्छा बनेगा, आप कहीं पर भी जा रहे हो तो वो इम्प्रेसिव रहेगा। हमारे एक सब्सक्राइबर ने कमेंट किया था, सर इसके ऊपर एक वीडियो बना दीजिए। तो चलिए आपकी हर डिमांड पर हम खरे उतरते हैं। कॉमर्स वाले बच्चों के लिए इम्प्रेसिव जितनी भी बढ़िया वीडियोस हो सकती हैं हम लाते हैं। आपको भी अगर किसी टॉपिक पर वीडियो चाहिए कमेंट करिए। एग्जाम टाइम अभी ख़त्म होने वाला है, लोग जॉब के लिए सर्च करेंगे, नए सेशन के लिए सर्च करेंगे, किसी कोर्स के लिए, सब चीज़ों में आपको यहाँ पर हेल्प मिलने वाली है। आई होप लाइक करोगे वीडियो को, सब्सक्राइब करोगे अगर पहली बार आए हो, और टेलीग्राम पर फॉलो जरूर से कर लेना।